फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही बहुत टेस्टी और चटपटी स्वीट कॉर्न चाट। इस चाट को बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे फ्रोज़न स्वीट कॉर्न्स एक कप और इनको हम बॉईल कर लेंगे। जब पानी उबलना शुरू हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे हमारे स्वीट कॉर्न्स। पानी और कॉर्न्स को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रोज़न स्वीट कॉर्न्स की नेचुरल स्वीटनेस बहुत कम हो जाती है और इसी को एडजस्ट करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक चम्मच चीनी। जब इसमें बहुत अच्छा बॉयल आना शुरू हो जाएगा, ये देखिए कॉर्न्स उबल रहे हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच चीनी और इन कॉर्न्स को हम लगभग पाँच से सात मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे लो मीडियम फ्लेम पर। तो कॉर्न्स को उबलते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं, ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इनको निकाल लेंगे। चीनी डालने से कॉर्न्स के अंदर एक नेचुरल मिठास आ जाती है और ये खाने में स्वीट लगते हैं। तो इनको हम निकाल लेंगे और इनको हमने एक बड़े बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच बटर। ध्यान रखिए, बटर हमें बिल्कुल गरम गरम कॉर्न्स के अंदर डालना है ताकि बटर जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो बटर और कॉर्न्स को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको मेल्ट कर लेंगे। बटर डालने से बहुत ही बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस चाट के अंदर। तो बटर और कॉर्न्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब बटर हमारा, जब बटर कॉर्न्स के अंदर अच्छे से मेल्ट हो जाए और मिक्स हो जाए, उसी टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, जिसको कि मैंने बारीक कट कर लिया था इस तरीके से। अब इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर, जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं। ऐड करेंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, जिसके बीज मैंने निकाल दिए हैं। अब इसमें डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च। इसकी क्वांटिटी को आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बनाएँ तो आप कम ही डाल सकते हैं। बहुत सारा कटा हुआ धनिया डालेंगे इसके अंदर। मैं ऐड करेंगे एक चम्मच रेड चिली सॉस और एक चम्मच टमाटो केचप। इसके अंदर हरी चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक बहुत ध्यान से डालें, क्योंकि हमने इसमें सॉसेस डाली हैं जिसमें भी नमक है। अब इसमें डालेंगे देगी मिर्च का powder one fourth tablespoon, black pepper powder one fourth tablespoon, chaat masala powder half tablespoon, भुने हुए जीरे का powder one fourth tablespoon, dry mango powder यानी कि आमचूर पाउडर वन एट टेबल स्पून या चुटकी भर डालें। और अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप उसकी जगह पर नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारी स्वीट कॉर्न चाट जो है बिल्कुल रेडी है। अगर आप एक ही तरीके के स्नैक को खाकर बोर हो गए हैं और कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आप इस कॉर्न चाट को बनाकर ज़रूर खाएँ। बहुत ही बहुत टेस्टी लगती है और खाने में मज़ेदार लगती है। तो ये देखिए, हमारी स्वीट कॉर्न चाट जो है बिल्कुल रेडी है। इसको आप बनाएँ, खाएँ और एंजॉय करें और अपनी पसंद की सब्ज़ियाँ आप इसके अंदर डालकर खा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आपके बच्चे सब्ज़ियाँ नहीं खाते हैं तो आप उनको इस तरीके से chaat के अंदर सब्ज़ियाँ डालकर खिला सकते हैं। तो ये देखिए, हमारी स्वीट कॉर्न चाट जो है बिल्कुल रेडी है। ये chaat खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगती है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। अगली बार मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।